कि नमस्कार दोस्तों कि लेरेवल इंस्टाल अपका फिर से स्वागत है कि पिछले वीडियो में बता रहा था आपको की कैसे डिपेंडेंसी इंस्टाल करते हैं और वो वीडियो वहीं पे कट हो गई थी तो dependency जैसे ही आपका install हो जाता है आपको generating auto load files का एक message मिलता है जब ये message मिल जाए तो ये समझ लेना चाहिए कि आपका dependency install हो चुका है अब सिखेंगे कैसे create करें एक नया project जैसे आप टुटोरियल में आएंगे documentation में लेरवल documentation में आएंगे यहां आपको मिला है लेरवल new block यहां पे आपको जैसे ही आप लेरवल new block करके नया project बनाएंगे तो लेरवल ब्लॉक का बेक बना बनाया पहले से content आपको दिख जाएगा बना बनाया लेरवल प्रोजेक्ट डाउनलोड हो जाएगा जिसमें block से related कुछ चीजिये होगी लेकिन हमें एक phrase लेरवल का project create करना है तो हमें composer create project लेरवल्स लेस लेरवल इस कमांड को यूज करना पड़ेगा इस कमांड को कॉपी करते हैं और यहां पेस्ट कर देते हैं अपने कमांड प्राउंट पर फिर उसके बाद कुछ इस तरह से अपना वो कमांड लाइन कमांड होता है इस तरह से composer create project लेरवल्स लेरवल्स लेरवल create project name just my first project my first project मैंने डेमो के रूप में यह नाम लिया my first project जैसे आप इसे install करेंगे आपका पहला project आपके computer में install हो जाएगा यह command execute होने start हो जाएगे फिर इसके बाद आपके सारे जितने project बने हैं सब के सब create हो जाएगे और इसके requirement में कोई dependency है वो भी install हो जाएगा तो मैं कुछ देर के लिए यह video यहीं पर hold करूंगा ताकि project install हो जाए फिर उसके बाद मैं उसको दिखाता हूँ यह process चल रही है अभी जैसे ही आपका project install हो जाएगा जैसे ही आपका Laravel project install हो जाता है आप देखेंगे कि application की आपके लिए generate हो जाती है और आपके application के लिए यह set हो जाता है ठीक है आप इसे अच्छे तरह से देख ले सारा dependency और यह सारा folders जो आपके project को run करने के लिए जरूरत होती है वो install हो जाता है इसके साथ में ही फिर उसके बाद आपके यह project चलने जाता है कैसे check करेंगे यह हमारा चलने start हो गया अब मैं आपको कहूँगा कि आप जहां पे आपका localhost है localhost में आपने जिस नाम से project बनाया था जैसे मैंने मनाया था my first project my first project को जैसे ही आप click करेंगे run करेंगे आपके server में तो आप देखेंगे कि आपके सारे file आ जाएंगे आपके file नहीं दीख रहे है इसलिए क्योंकि जैसे ही आप public पे click करेंगे तो यह आपका project run level 5 यह आपका project run start start हो गया तो इस video में मैंने आपको बताया कि कैसे नया project create करते हैं अब मैं अगले video में आपको बताऊंगा कि कैसे directly मैं अपने project का नाम लिखूं और हमारा project open हो के आजाए यह public slash और और भी Laravel से जूर बाते मैं आपको बताऊंगा thank you for walking video देखने के लिए दनिवाद thanks